बेहद स्वागत है जी सभी स्टूडेंट्स का। बेहद ख़ास टॉपिक पे आज बात करेंगे। हमारे साथ मैडम वीना गोयल हैं जो कि navigator immigration solutions private limited को रिप्रेजेंट करते हैं। 25-26 साल का एक्सपीरियंस है स्टूडेंट्स को गाइड करने का। आज का टॉपिक ये है, बहुत सारे हमारे स्टूडेंट हैं, इंडियन स्टूडेंट्स हैं, जो Regional Area को ऑस्ट्रेलिया के ज़्यादा अच्छी तरह नहीं समझ पा रहे कि क्यों Regional Area में वो पढ़ें, क्योंकि पता लगा है कि बहुत फ़ायदे हैं, जॉब इजीली उनको मिल भी रही है और पोस्ट स्टडी वर्क परमिट का बेनिफिट भी है। और वो लोग जो रीजनेबल फैमिलीज़ को बिलोंग करते हैं, फाइनेंस कम है लिविंग के लिए वहाँ पे, वो कैसे अर्न कर सकते हैं अपनी फीस और लिविंग हुड, ये सारे टॉपिक्स रहेंगे। और सबसे बड़ी बात, Regional Area में क्या visa जल्दी मिलता है, क्या PR जल्दी होती है, किस तरह के बेनिफिट्स हैं, ये तमाम आस्पेक्ट्स पे हम बात करेंगे। वीना जी, आपका स्वागत है मैम, बहुत बहुत स्वागत।
नमस्कार।
Thank you so much ma'am. Ma'am, regional area को आप डिफाइन कैसे करेंगे? हमारे स्टूडेंट Regional Area को समझ नहीं पा रहे, मैं चाहूँगा कि आप बेनिफिट्स उसके ज़रूर बताएँ।
सुरेंद्र जी, ऐसा है कि कोई भी कंट्री जो है, हर कंट्री के अपने मेन सिटीज़ हैं, फिर Regional Area उसे 25-30 किलोमीटर, 50 किलोमीटर, 100 किलोमीटर हट के जो area जो बहुत ज़्यादा अभी पॉपुलेशन नहीं है तो उसको थोड़ा सा Regional Area बोल बोला जाता है। अब Regional Area बहुत सारे गवर्नमेंट की अपनी लिस्ट होती है जिसको उन्होंने डिक्लेयर किया होता है। अगर हम ऑस्ट्रेलिया की बात करें, ऑस्ट्रेलिया में अगर आप बात करो, विक्टोरिया में भी Regional Area होगा। अगर हम ये बात करें N S W, New South Wales, उसमें भी आपका Regional Area होगा। तो अब जैसे सिडनी है या मेलबर्न है, बहुत ओवर पॉपुलेटेड है।
जी।
अगर जितना ओवर पॉपुलेटेड area होगा उतने ही उसके एक्सपेंसेस ज़्यादा होंगे। नेचुरल है, किसी भी कंट्री की गवर्नमेंट नहीं चाहती कि कोई नया इमिग्रेंट आ रहा है या, या नया स्टूडेंट आ रहा है तो वो एक उस time भीड़ में आए, उनकी ज़्यादा प्रेफरेंस होएगी जहाँ कम पॉपुलेशन है वहाँ पे बच्चा जाए।
जी।
अब कम पॉपुलेशन में उसको फ़ायदा क्या होता है? एक तो उसको आपने बोला जैसे पोस्ट स्टडी वर्क परमिट बहुत लंबा है, फाइव टू सिक्स इयर्स का भी मिल रहा है, डिपेंड ऑन द कोर्स.
जी।
तो मिनिमम भी जो है उनका Regional Area का post study work permit three four years का होता है, जो कि एक आम पोस्ट स्टडी वर्क परमिट से ज़्यादा है। अगर कोर्स बाय रिसर्च लेते हैं तो फाइव टू सिक्स इयर्स का भी है। अब सेकंड बात करें, क्योंकि इकोनॉमी वाइज देखा जाए, million and million dollar government उनमें इन्वेस्ट कर रही है। मैंने लास्ट time भी आपको प्रोग्राम में बताया था, वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में अगर आप खुद गूगल पे जाके सर्च करो कितने मिलियन डॉलर्स गवर्नमेंट ने वहाँ पे सीबीडी में लगाए हैं, जो कि सिटी है।
जी।
अच्छा, अब वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया का पर्थ भी Regional Area में जबकि आ जाता है, जबकि वो प्रॉपर सिटी है, पॉपुलेशन कम है, तो वहाँ आपको जो पोस्ट स्टडी वर्क परमिट है वो बहुत लंबा मिल रहा है।
जी, जैसे आपने वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया की बात की, वहाँ अच्छी universities हैं?
लम बहुत अच्छी universities है, यूनिवर्सिटी ऑफ वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया, Curtin university, Murdoch university, Edith Cowan university, बहुत बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटी हैं जिनके वर्ल्ड वाइड रैंकिंग है, जिनके कोर्सेज एडिथ कवन यूनिवर्सिटी को तो साइबर सिक्योरिटी में मिलियन एंड मिलियन डॉलर्स की गवर्नमेंट ने ग्रांट दी है। दो ही यूनिवर्सिटियों को दी थी, यूनिवर्सिटी ऑफ मेलबर्न को और university of Edith Cowan university को, जो, जो कि साइबर सिक्योरिटी आप समझ सकते हैं उनका कितना अच्छा होगा। अब आप बात करें कि वहाँ पे अगर रेजिडेंस की बच्चा जाता है तो सबसे पहले उसकी ज़रूरत होती है अकोमोडेशन की। अगर हम बात करें सिडनी या मेलबर्न की, वहाँ पे बहुत एक्सपेंसिव होगा। अगर हम Regional Area में जाते हैं तो हमारा हाउसिंग कास्ट हाफ हो जाता है, हमारा लिविंग कास्ट काफ़ी कम हो जाता है और जॉब अपॉर्चुनिटी ज़्यादा है। जो बच्चे को ये मिल रहा है ट्वेंटी आवर्स का वर्क परमिट या फोर्टी आवर्स पर नाइट का बच्चे को मिल रहा है और कुछ हेल्थ वगैरह में अनलिमिटेड भी मिला है स्टूडेंट्स को, तो उनमें जो जॉब्स हैं वो बहुत अच्छी मिल रही हैं। मतलब उनमें बच्चे को जो पार्ट time जॉब जिसको हम कहते हैं, उनमें उनको सैलरीज जो मैं देख रही हूँ बच्चे को ऑलमोस्ट डबल मिल रही हैं।
जी।
तो उनका जो एक अर्निंग कैपेसिटी अच्छी हो गई, वो पढ़ाई का बहुत सारा खर्चा वहाँ पे निकाल लेते हैं। और दूसरा क्या है, सबसे इजी पॉइंट हमने लिविंग कॉस्ट का भी हमने देख लिया, जॉब सर्च Visa भी उनको ज़्यादा मिल रहा है। थर्ड बेनिफिट क्या है, उनकी सेटलमेंट ऑप्शन बहुत जल्दी हो जाती है वहाँ जाने के बाद। तो हर बच्चा जो यहाँ जा रहा है वो देखता है कि आर ओ आई क्या है, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट क्या है। तो यही जब एम्बेसी Visa देती है, हाई comission Visa देती है, वो देखती है कि इनकी इतनी कैपेसिटी है, इसके लिए इनकम टैक्स रिटर्न देखी जाती है। मान लीजिए पेरेंट्स की पंद्रह से अठारह लाख की इनकम है तो बहुत मतलब स्ट्रांग है, ये पढ़ाई इनकी अफोर्ड कर सकते हैं। तो अगर आप Regional Area में गए हो और आपका जो एक पेरेंट्स पे उतना प्रेशर नहीं पड़ा, आपने पढ़ाई अच्छे से कर ली, आपकी सेटलमेंट जॉब्स आपको अच्छी मिल रही, जॉब्स अच्छी मिल रही हैं तो सेटलमेंट तो ऑटोमेटिकली आपके पीछे आ रहा है, आपको पॉइंट्स एक्स्ट्रा मिल रहे हैं सेटलमेंट के लिए, तो इससे ज़्यादा आपको और क्या चाहिए।
जी। बिल्कुल ठीक है। और अभी अगर हम बात करें ऑस्ट्रेलिया के जो रिसेंट जो इनटेक्स हैं, नवंबर इनटेक है, उसके बाद फरवरी इनटेक है, तो Regional एरियाज़ के लिए अभी से स्टूडेंट अप्लाई भी कर सकते हैं?
बिल्कुल जी। अब लेकिन जो 22 पास आउट प्लस टू जिन्होंने की है, वो जो ऑप्शन मिलती है आप नवंबर के लिए अप्लाई कर लो। universities जो है एक साल से ज़्यादा गैप नहीं लेती अगर आपने प्लस टू किया। दैट मीन्स 23 में जिन्होंने प्लस टू की है, आइल्स कर लिया, वो इमीडिएट अप्लाई कर लें विदाउट वेस्टिंग your time, क्योंकि एम्बेसी ने फंड्स भी थ्री मंथ्स ओल्ड देखने होते हैं, तो आपको इतना time मिल जाएगा फाइनेंशियल डॉक्यूमेंट का, जब तक आपकी ऑफर लेटर आ रही है, आपके इनकम टैक्स रिटर्न्स, आपको जो मतलब जो एम्बेसी के लिए जीटी रिक्वायरमेंट है, जो यूनिवर्सिटी के लिए आप हमारे पास डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट करते हो, फाइनेंशियल डॉक्यूमेंट, आप बैंक लोन ले सकते हो या आप थ्री मंथ्स ओल्ड फंड दिखाओगे, वो आप पे डिपेंड करता है।
और अगर आपने मास्टर्स की है तो आपका फाइव ईयर से ज़्यादा गैप मुश्किल हो जाता है। तो उसके लिए अगर आप जॉब कर रहे हैं और आपके पास एक्सपीरियंस लेटर है, आपके पास अकाउंट में सैलरी जा रही है, वो सारे आपको प्रूफ चाहिए। लेकिन आप जितनी जल्दी अप्लाई करते हो आपके, क्योंकि डॉक्यूमेंट ऑस्ट्रेलिया में बहुत चाहिए जीटी के लिए।
जी।
आजकल बच्चों का क्वेश्चन आ रहा है, मैडम जीटी क्या चीज़ है, जो हम पहले, एक बच्चा आठ दस साल पहले मेरे थ्रू गया था, अभी उसका फ़ोन आया कि किसी रिलेटिव को भेजना है कि मैडम जीटी पहले तो नहीं सुनते सी, हूँ जीटी की है, तो मतलब जीटी क्या है, बच्चे ये परेशान होते हैं।
जी।
तो जीटी मीन्स कि आपका जेन्युइन टेम्प्रेरी रिक्वायरमेंट है एंट्री की, तो आपको उसके लिए फाइनेंशियल डॉक्यूमेंट्स मीन्स आप फाइनेंशियली कितने स्ट्रांग हो तभी एम्बेसी आपको visa they, that is called GT. और अगर आप, अगर हम वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया की बात कर रहे हैं, ऐसे ही हम बात करते हैं एडिलेड की, ऐसे ही आप बात कर सकते हैं कि जैसे न्यू साउथ वेल्स में मैंने बोला था वोलोंगोंग वगैरह, उस साइड की वो सारे Regional Area में आते हैं। तो आप Regional Area में जाते हो तो बेनिफिट तो सारी जगह सेम है, गवर्नमेंट ने पैसे भी लगाए हैं, आपको पोस्ट स्टडी वर्क परमिट भी एक्स्ट्रा मिल रहा है और आपको जो पार्ट time जॉब्स की भी अवेलेबिलिटी ज़्यादा है, उसमें आपको पेरोल भी अच्छा मिल रहा है, भीड़ से आप दूर हो, तो ये आपके प्लस पॉइंट्स हैं। एंड नेचुरल ब्यूटी आप इंजॉय कर सकते हो, जितनी भीड़ कम होएगी उतना ही आपका मतलब जो इतने घर बने हैं कंक्रीट जिसको बोलते हैं, पूरा एक कंक्रीट स्ट्रक्चर तैयार हो गया। आप नेचुरल ब्यूटी में रहना चाहते हो, नेचर को एंजॉय करना चाहते हो, तो आप वैसी जगह जा रहे हो।
बिल्कुल ठीक है। अभी नवंबर और फरवरी इनटेक की ऑप्शंस कितनी बची हैं? फरवरी तो अभी काफ़ी पड़ा
फरवरी की बहुत ऑप्शन है, टोटल ऑप्शन है, नवंबर के लिए लिमिटेड है। इसलिए मैं कह रही हूँ कि जो भी बच्चे का कोई गैप की प्रॉब्लम है, कोई कुछ भी, इस time एम्बेसी visa जो पीछे रिजेक्शन आए थे अब रिजेक्शन नहीं आ रहे हैं। इवन कॉलेजेस के वीज़े आ रहे हैं, डिग्रीज के, डिप्लोमा को मैं प्रमोट नहीं करती ऑस्ट्रेलिया में क्योंकि उसमें visa बहुत कम है। तो डिग्री में, हायर एजुकेशन में, चाहे वो प्राइवेट हो चाहे गवर्नमेंट हो, आप अप्लाई कर सकते हैं। इवन हमारे दो में 5.5 में भी वीज़े आ रहे हैं, एक में 5.5।
अच्छा, अभी आप ऑस्ट्रेलिया दो में 5.5 में भी visa आ
बिल्कुल जी, अभी visa इस time थोड़े लीनियंट हुए हैं, इनका पता नहीं चलता कब स्ट्रिक्ट हो जाते हैं कब लीनियंट, बट इस time थोड़े लीनियंट हुए हैं।
जी। जी चलिए, thank you so much. So screen पे मैडम वीना गोयल जी का नंबर है, तुरंत आप फ़ोन करें और क्लैरिटी लें, अपॉइंटमेंट लेके मिलें। Thank you so much ma'am.